पेट्रोल डीजल के दामों में आए दिन हो रहे ही इजाफ़े से हर वर्ग परेशान है और गद दिबस के दामों पर जंता ने जम कर केंदर सरकार को कोसा है एस्टूडे चैनल ने पेट्रोल डीजल के बढ़ाए दामों पर जाने कुछ वर्ग के लोगों कि राए युवांग को कहना है कि मोधी सरकार ने सत्ता में आने से पहले तो महंगाई को काबू करने की बात कही थी लेकिन आज दिनों दिन महंगाई बढ़ रही है उन्होंने कहा कि आए दिन पैट्रोल डीजल के दामों में इदाफा हो रहा है जिससे जनता तरस्त हो गई है वहां चालक का कहना है कि जब बीजपी सत्ता से बाहर थी तो सटकों पर उधर कर परदेशन करती थी लेकिन अब सत्ता में आकर जो मर्जी रेट बढ़ाए जा रहे हैं उन्होंने कहा कि मोधी सरकार को चाहिए कि देश की जनता की फिकर करे और जल्द पैट्रोल डीजल के रेट को कम करे स्थानी दुकानदार सोनी का कहना है कि महंगाई बढ़ रही है और रोगों का गुजारा करना भी मुश्किल बना हुआ है उन्होंने कहा कि पैट्रोल डीजल के दाम कम होने चाहिए बज़ुर्ग कासी राम का कहना है कि पहले की सरकारे एक पैसा बढ़ाती थी लेकिन अब तो हर महीने में पैट्रोल डीजल के दाम बढ़ाये जा रहे हैं जो कि गलत है ऐसा नहीं होना चाहिए वहीं शांत्रों कुमार का कहना है कि पैट्रोल डिजल के दामों के बढ़ने से जनता के साथ साथ व्यापारी बर्ग भी परिशान है और महेंगाई को काबू करने के लिए जल सरकार को कदम उठाना चाहिए गौतरवे के अंतरास्ती बजार में पिछले हफ़ते कच्चे तेल के दाम में पांच फिसी तक की बढ़ातरी आई है कच्चे तेल के अलावा डॉलर के मुकाबले गिरते रुपेय ने भी इन दिन की कीमती बढ़ाने का काम किया है फिलहाल रुपेया सत्तर के पार बना हुआ है तुर्की में जारी आर्थिक संकट के चलते रुपेय में गिरावट है जिसकी वज़ा से तेल कंपनियों को कच्चे तेल को आयात करने पर जादा खरश करने पड़ रहे हैं यही वज़ा है कि इंदन की कीमती बढ़ रही है क्या सकते हैं जराम अब जो आज तेल के रेट बढ़ा रहे हैं जो सरकार अभी है जब वो सत्ता से बार थी तो वो खुद जलूस निकालती थी और सड़कों में बैटे जी सिलिंडर और बोलती थी जिसने गैस की रेट कैसे बढ़ा दिये हम 30 रुपे लिटर पे ड्रोल बे कि यह सब से बड़ी के हरोज 10-20-50 पैसे बढ़ाते हैं ताकि कोई ज्यादा चीके भी नहीं और 64 रुपे से 80 रुपे पहुंच गया है और कि इसके बारे में बोल सकते हैं इसके बारे में बोल सकते हैं कि सिकार से भगवान ने बचाए रहे हैं कि पट्रों डीजल के दाम क करते हैं तो चाहित हमें च्छब है कि curse आतर मन दिन बढ़ंगे लेकिन कम नहीं हो रहे हैं दो-Tirm हफतों और लगतार बढ़े हैं काम होने तो नामनिसान नाहीं है आज की डेट में देखें तो पट्रॉल और डीजल दोनो एक दो रूपय बढ़ रहे हैं कम नहीं हो रहे है तो हम सरकार सी कहना चाहते हैं कि पट्रॉल और डीजल के दाम जो हुआ वो कम हो और जो आम नागरी का हैं उनको तो थोड़ी सी रात की सांस मिले आज की देट में जो है कि 69 पे हमारा डीजल हो चुका है और 79 रुपे के पट्रॉल हो चुका है तो इससे जो है गरीब आदमी जो है तरह हिमाम मचा हुआ है जिस पे जो की जैसे की सबजियां है तेल है हमारे खाद्यापदार से जितने भी है जो उनके दाव जो आसमान के भाब चू रहे हैं जो की इसका सारसरे मुदी सरकार को जाता है जिनोंने इस टाइम में इतनी महिंगाई जो है इतने उच्छ स्तर पर आ चुकी है मैं तो एक कहना चाहूँगा कि जी सी सार्फ से दिन प्रती दिन पेट्रोल और डिजर की दाम असमान चू रहे हैं इससे आम जंता व्यापारी वर्ग और हर आदमी को इसकी मार जहना परेगा और इसमें मैं समझता हूँ कि सरकार को इसमें लगाब लगना चाहिए और इसमें के निरधारी रेट पे बेचना चाहिए ताकि आम जंतों को परेशनी ना हो अब नेचरली जब इसका मेंगा होगे पेट्रोल डिजर इसमें टांस्पोर्टर की चार्ट व्याइदा होगा उसमें बैबारी बर्गों कि नुक्सान होगा जब प्रिटुल मेंगा होगा तो भासों की किरा में ब्रिध्य होगा जिसमें उसमें आउड परेशने के सामना करना परेगा जिसमें सरकार को ईब वह कुछ लगना चाहिए इसी तो फ्यृष एक पैसा बढ़ाती ती को अगला डाल देखे के अब इनको नहीं पर्टा के कितने बार प्रणी के दाम बढ़ और जो मंगाया यह प्रण। देखे के दाम पर ही बढ़ जाती है, अब कपड़े के दाम बढ़। मेरे मिला वर हमारे के बार्टियोत सब्धी मेर बढ़ ओर लrise और काम यह पिदए कि और बार समय को जाये तो